Hello everyone, part four में organic A to Z series में एक और धमाकेदार फ्लो चार्ट, बेहतरीन फ्लो चार्ट है ऑर्गेनिक का, एकदम निचोड़ है इस फ्लो चार्ट में। अभी तक हम तीन फ्लो चार्ट्स के बारे में बात कर चुके हैं organic A to Z series में। देख रहे हैं चौथा फ्लो चार्ट। आपको एक ऑर्गेनिक की बहुत सारी रिएक्शंस आपके कब्जे में होंगी, बट थोड़ा सा टफ भी पड़ सकता है आपके लिए फ्लो चार्ट, बट दिमाग खुलेगा, इसको करके बहुत मजा आएगा। एरो का ख्याल रखना भैया, इस फ्लो चार्ट में चल रहे हैं, गाड़ी आगे भी घूमेगी पीछे भी घूमेगी, देखना कैसे। बेंजीन की रिएक्शन एल्काइल हैलाइड से करवाई है। नेमिंग रिएक्शन कौन सी बोलोगे? ए कंपाउंड बनाने के लिए दिमाग में तुरंत आ गया होगा सर, सारी दुनिया को पता है क्या सर, क्यूमीन बन गया, क्यूमीन फ्रिडल क्राफ्ट एल्काइलेशन। इस फ्रिडल क्राफ्ट एल्काइलेशन और कहां से बना है? एरो का ख्याल रखना दोस्त, जो ये ए कंपाउंड बना है वो बी से भी बना है। बी क्या लें कि ए बन जाए। अब बी से ए का कन्वर्जन देखो, क्या जिंक मरकरी अमलगम देखकर क्लेमेंशन रिएजेंट की याद आई क्या? Clemmensen reduction. अब ध्यान से सोचना, यानी वो एल्डिहाइड भी हो सकता है, कीटोन भी हो सकता है, तब ये कार ये तब ये हाइड्रोकार्बन बना होगा। अब इस क्यूमीन में ए कंपाउंड में कीटोन बनाना तो पॉसिबल है नहीं भाई, थ्री डिग्री कार्बन कीटोन कहाँ से बनाओगे? तो सिर्फ एल्डिहाइड बना सकते हो, एल्डिहाइड बना सकते हो। वो एल्डिहाइड कैसे बनेगा? बस जो सी एच थ्री है वहां कार्बोनिल लगा दिया, वहां कार्बोनिल लगा दिया, एल्डिहाइड बना दिया, कीटोन नहीं बना पाएंगे। अब हो सकता है किसी के मन में आ रहा हो कि सर दोनों कार्बन्स पे आपने कीटोन ये एल्डिहाइड वाला ग्रुप क्यों नहीं लगाया? तो दोस्त फिर बता देता हूँ, one three one three di carbonyl में zinc mercury amalgam in presence of HCl डालते हैं तो रीअरेंज्ड प्रोडक्ट मिलता है, वो क्यूमीन नहीं मिलेगा। इसका कॉमन नेम भी आप लोग याद रखेंगे, क्यूमीन। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब देखना, सी से बी बना रहा हूं, सी से बी बना रहा हूं, बेहद खास, बेहद खास रिएक्शन, नाम भी याद आ गया होगा, Rosenmund Reduction. लिखते भी जाना है, फ्लो चार्ट आपके कब्जे में होना चाहिए। सी वाला प्रोडक्ट Rosenmund Reduction, अच्छा यानी एसिटाइल क्लोराइड, मतलब एसिड हैलाइड, हाँ जी। और आगे भी ध्यान से देखो, और थोड़ा आगे ध्यान से देखो तो क्लोरीन लग रहा है, क्लोरीन लग रहा है। कहाँ से लगा होगा क्लोरीन? क्लोरीन कहाँ से लगा होगा सर? एसिड में SOCl2 डालते थे, एसिड में SOCl2 डालते थे तब ये क्लोरीन लगता था। I hope यहां तक का प्रोडक्ट आपके लिए बना लिया होगा। चार रिएजेंट आपने बनाए। आज तक आप गाड़ी आगे चलाते थे फ्लो चार्ट में, मैं ए से बी, बी से सी, अब उल्टा सोच रहे हैं, डी से सी, सी से बी, ऐसे बहुत सारे कन्वर्जेंस है इसके अंदर, बहुत मजा आएगा। अगला स्टेप, ई से डी को सोचो, ई से डी को सोचो, CO2 डालकर एस हाइड्रोलिसिस करवा रहे हैं, CO2 डाल रहे हैं in presence of acidic medium. और थोड़ा सा सोचो, एक कार्बन बढ़ा रहे हैं, ये वाला कार्बन बढ़ रहा है, तो पक्का पक्का यार ये वाला कार्बन वो ये वाला कार्बन रहा होगा। हाँ जी, एक एक स्टेप और आगे चलो सर, मीथा ये magnesium in presence of ether डाला है, magnesium in presence of ether, क्या ग्रिग्नार्ड की खुशबू आ गई है? क्या रिएक्शन में ग्रिग्नार्ड की खुशबू आ गई है सर? यानी यानी पहले ग्रिग्नार्ड रहा होगा। हाँ जी बिल्कुल सही सोच रही हैं आप। अच्छा जी, तो यहाँ पर MgBr रहा होगा और फिर यहाँ माइनस आया होगा कार्बन के CO2 में कार्बन के प्लस पर अटैक करके वो COH बना होगा। अब यहाँ ग्रिग्नार्ड डाला है, यहाँ ग्रिग्नार्ड डाला है और उससे पहले NBS डाल रहे हैं, तो MgBr की जगह पहले क्या रहा होगा? MgBr की जगह पहले क्या रहा होगा दोस्त? सर Br रहा होगा, तभी तो वहां MgBr बना है। और सोचो सर NBS डाला है, NBS डाला है तो पहले क्या रहा होगा? पहले कुछ नहीं, इथाइल क्लोराइड रहा होगा वो। उल्टा सोचना सिखा रहा हूं यार, आपका दिमाग खोलने की कोशिश कर रहा हूं कि हर तरह से आप तैयार हो जाएं ऑर्गेनिक के इन कन्वर्जेंस को करने के लिए। जी से एफ बनाना क्या आपको आया? याद भी रखना है कि बेंजाइलिक कार्बन पे फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन के साथ Br लगता है NBS में, NCS होता तो क्लोरीन लग जाता। अब देखो H से, बहुत आराम से सुनना, H से G का कन्वर्जन, H से G का कन्वर्जन, कौन सा रिएजेंट का खुशबू आ रहा है, कौन सा रिएजेंट का खुशबू आ रहा है, कौन सा नेमिंग रिएक्शन याद आ रहा है? Sir N two H four in presence of basic medium, sir ये तो वुल्फ किश्नर है। अब देखो वुल्फ किश्नर भी काम क्या करता था सर? वुल्फ किश्नर भी काम तो एक ही करता था, क्या? कार्बोनिल को कन्वर्ट करता था एल्डिहाइड या कीटोन में। अब सोचो कार्बोनिल की क्या क्या पॉसिबिलिटी है सर, या तो वो कीटोन हो सकता है या वो एल्डिहाइड हो सकता है। बोलो मानते हो? बोलो मानते हो? अब बहुत आराम से सुनना, इन दोनों में से कोई एक है, हमें कैसे पता लगे? अरे एक स्टेप और पीछे चलो, देखो आप C H three M G B R डाल रहे हैं, यानी कार्बन बड़ा होगा, यानी कार्बन बड़ा होगा। वो कैसे बड़ा है? एल्डिहाइड में तो बड़ा नहीं है यार, कीटोन में ही बड़ा है। यानी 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 ये पॉसिबिलिटी को हम डिस्कार्ड कर रहे हैं, इसको मैं हटा भी देता हूं, इसको मैं हटा भी देता हूं। कीटोन से एक स्टेप और पीछे, sir C H three M G B R डाला है, देन पानी डाल दिया है, देन पानी डाल दिया है। रिएक्शन के बारे में सोचो, रिएक्शन के बारे में सोचो, क्या वो कंपाउंड रहा होगा, क्या वो कंपाउंड रहा होगा, कौन से कंपाउंड में मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड डाला, फिर हाइड्रोलिसिस भी कर दिया और आपको और आपको ये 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 एसीटोन दे रहा है, ये एसीटोन नहीं मतलब कीटोन दे रहा है। कॉमन नेम, कॉमन नेम में आप इसको एसीटो एसीटोफिनोन बोल सकते हैं, एसीटोफिनोन। दोस्तों बेहद कॉमन, बेहद इंपॉर्टेंट। साइनाइड ग्रुप रहा होगा क्या? सोच के देखना, साइनाइड ग्रुप रहा होगा क्या सर? यहाँ प्लस आया होगा, सी एच थ्री माइनस ने अटैक किया होगा, फिर हाइड्रोलिसिस, फिर हाइड्रोलिसिस, ठीक है ठीक है, ये आपके सामने आई कंपाउंड आ गया। बहुत, अब एरो का ख्याल सोचना भैया, गाड़ी घुमा लो, गाड़ी घुमा लो, आई से जे बनाना है।
बेंजोनाइट्राइल में लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाला है। कौन सा कंपाउंड, कौन सा कंपाउंड, तुरंत आंसर आना चाहिए। एक बात और दोस्तों याद रखना, जो भी फ्लो चार्ट्स मैं करवाता हूं इनको पहले आप खुद करके देख लिया करें ताकि आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो, है ना। और ये सारे फ्लो चार्ट आपके फाइनल एग्जाम, चाहे मेंस हो, नीट हो, एडवांस हो, सबके लिए हेल्पफुल हैं। हर स्टूडेंट इसको देखकर बहुत कुछ सीखे। वीडियो का, इन सभी वीडियोस का चौथा पार्ट है, इससे पहले के भी तीन पार्ट देख लो भैया, बहुत मजा आएगा। ठीक है सर, आई से जे बनाया, अब सुनना, के से भी जे बनना है, के से भी जे बनना है, क्या रिएजेंट लोगे? के से जे बनने का रिएजेंट है सर, के क्या हो कि जे बन जाए, रिएजेंट क्या डाला है? Hydrazoic acid in presence of H2SO4, naming reaction Smith reaction, Smith reaction क्या है वो कंपाउंड? दोस्तों एसिड के अंदर, दोस्तों एसिड के अंदर हाइड्राजोइक एसिड डाल देते हैं in presence of H2SO4, बनता है अमाइन। देख लो आपके सामने ऊपर स्मिथ रिएक्शन, बार बार बोल रहा हूं। अब सुनना सर, CO2 का रिमूवल कर रहे हैं, L से K बनाना है, अब L से K बनाना है, CO2 का रिमूवल कर रहे हैं। तो दोस्तों यार क्या आपको ऐसा नहीं लग रहा, क्या दोस्तों आपको ऐसा नहीं लग रहा कि एक कार्बन पर दो CO2 रहे होंगे, एक कार्बन पर दो दो COH रहे होंगे, फिर CO2 का रिमूवल हुआ होगा? भाई एक कार्बन पर geminal dicarboxylic acids on gentle heating gives CO2, तो एक कार्बन पर दो COH ग्रुप रहे होंगे, हीट करते ही एक CO2 निकल गया और आपके सामने वो कंपाउंड बन गया। ठीक है सर, अब सुनना बहुत आराम से, M से L बनाना है, एरो का ख्याल रखना भैया, M से L बनाना है हाइड्रोलिसिस करते हुए, और और इथेनॉल बाहर निकाल रहे हैं, और इथेनॉल बाहर निकाल रहे हैं, तो क्या वो कंपाउंड रहा होगा? M में क्या कंपाउंड रहा होगा? सर ये तो कुछ खतरनाक लग रहा है। अरे कोई खतरनाक नहीं, <clears throat> सोचो इथेनॉल बाहर निकल रहा है और COH बन रहा है, तो क्या M कंपाउंड कुछ ऐसा रहा होगा जब यहाँ COET रहा होगा, COET रहा होगा? सर कैसे पता लगा? अरे इथेनॉल को बाहर निकाल रहे हैं बेसिकली हम, <clears throat> COET, सेम कलर कर लेते हैं ताकि दिक्कत ना रहे फ्यूचर में, आप इसका स्क्रीनशॉट वगैरह भी ले दो, COET। ठीक है, अब अब सुनना, अब किया क्या है कमाल, M से N बना रहा हूं, पहले सोडियम इथॉक्साइड आयन डाला है, फिर फिर एल्काइल हैलाइड डाला है। अब क्या होगा कारनामा, O माइनस ने H को चुराया होगा, कौन सा H? यहाँ पर जो एसिडिक H है, काफी काफी अच्छा खासा एसिडिक H है ये सर, इसने H को चुराया होगा, फिर आप एल्काइल हैलाइड डाल रहे हैं, फिर आप एल्काइल हैलाइड डाल रहे हैं, तो क्या आपके मन में, क्या आपके मन में ये कंपाउंड, मैं बोलूं M से N का प्रिपरेशन, क्या कुछ ऐसा आया क्या? देख के बताना, लाइक दिस।
यहाँ तो सी ओ ई टी है, यहाँ तो सी ओ ई टी है। अब यहाँ क्या लग गया, यहाँ बी आर लग गया। सर कैसे पता लगा? अरे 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 कार्बन गिनो, कार्बन गिनो, कार्बन कार्बन गिनो कितने हैं सर? यहाँ तीन कार्बन है, C H two whole thrice, तीन कार्बन लगा तो दिए, एक दो तीन। सर कैसे पता लगा? अरे भैया H H O minus H को ले गया, माइनस आया, एल्काइल हैलाइड ने अटैक किया, सब्स्टिट्यूशन किया, सब्स्टिट्यूशन किया, नींद खुल गई, मजा आ गया। अब ये जो एन कंपाउंड बना है इसमें हम एम एन ओ ओ लिखना था, चलो कोई नहीं, A L C L three डाल रहे हैं, इसमें A L C L three डाल रहे हैं, क्या बना होगा? क्या फ्रिडल क्राफ्ट एल्काइलेशन की याद आई है? फ्रिडल क्राफ्ट एल्काइलेशन की, हाँ गुरुजी आई है। कैसे? बेंजीन का पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड, बेंजीन का पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड इस, इस पे अटैक किया होगा, बी आर लीव किया होगा, है ना। मैं आपको हिंट दे रहा हूँ प्रोडक्ट कैसे बना है, बाकी तो आप समझदार हैं। चलो कोई दिक्कत नहीं। सी ओ ई टी, यहां तक हमने पी तक के कन्वर्जन पे पहुंच गए हैं, बहुत आराम से, बहुत आराम से दोस्त। अब हाइड्रोलिसिस कर दिया है, अब हाइड्रोलिसिस कर दिया है सर, ठीक है, बस अब हाइड्रोलिसिस कर दो, कर दो भाई, कर दो तुरंत। तो sir C O H C O H बना दें क्या? अरे हाँ बना दो ना, क्या दिक्कत है। देखना हाइड्रोलिसिस कर रहा हूँ, हाइड्रोलिसिस करके हीट भी किया, हाइड्रोलिसिस किया तो क्या सी ओ एच सी ओ एच बना होगा? हाँ जी सर। और एक कार्बन पर दो, दो सी ओ एच होते हैं, जब एक कार्बन पर दो सी ओ एच होते हैं तो एक सी ओ टू निकल जाता है, एक सी ओ टू निकल जाता है। सी ओ टू के रिमूवल के साथ मैंने प्रोडक्ट लिखा है। अब इस कंपाउंड में सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन करवाया है, अब इस कंपाउंड में सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन करवाया है। I don't think कि ये प्रोडक्ट लिखने में कोई ज्यादा दिक्कत होगी, चलो आसान है, सी ओ टू हटा दिया। बट सवाल का आखिरी स्टेप, घूम फिर के हम वहीं आ रहे हैं। बेंजीन में ऐसा क्या रिएजेंट जी डालूं, बेंजीन में ऐसा क्या रिएजेंट जी डालूं कि ये कंपाउंड बन जाए। मैं कह रहा हूं बहुत प्यारा कन्वर्जन है भैया, बहुत आराम से वीडियो एक बार में ना समझ में आई हो तो दो बार रिपीट करते हुए सुनना। कितने कार्बन है यहाँ देखिएगा, कितने कार्बन है, एक दो तीन चार, यानी आपको एल्काइल हैलाइड ऐसा ही डालना है जिसमें चार कार्बन हो। देखिए कैसे, एक्स एक्स, क्या चार कार्बन है, एक दो तीन चार, ये वो एल्काइल हैलाइड है, ये वो जी कंपाउंड है। जब डालेंगे तो आपको बेंजीन के साथ इस एल्काइल हैलाइड की फ्रिडल क्राफ्ट एल्काइलेशन करवाएंगे तो ये आर कंपाउंड मिल जाएगा। अब हो सकता है किसी को ऐसा लग रहा होगा सर लगे हाथ मैकेनिज्म भी बता दो, दो ही मिनट तो लगेगा। देखिएगा मैकेनिज्म, देखिएगा दोस्तों।
ये वो कंपाउंड है। सबसे पहले लुईस एसिड के साथ इंटरेक्शन है, लुईस एसिड AlCl3 यानी हेलोजन के लोन पेयर एल्यूमिनियम के वैकेंट ऑर्बिटल में डोनेट करते हैं। मैं पूरा थोड़ा सा मैकेनिज्म दिखा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा फील आ जाए, और कोई बात नहीं। सर यहाँ एक्स पर प्लस चार्ज आ गया, हेलोजन ने इलेक्ट्रॉन दिया, AlCl3 माइनस। अब क्या होगा? अरे एनसीसी का फॉर्मेशन, <clears throat> हेलोजन अपना लोन पेयर, हेलोजन अपना लोन पेयर कार्बन पे अटैक करेगा, हेलोजन अटैक करेगा, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन का फॉर्म देखना, देखना AlCl3 माइनस, और बस फिर इसकी रिएक्शन बेंजीन के साथ करवा दीजिए, फिर इसकी रिएक्शन बेंजीन के साथ करवा दीजिए, और वापस यहाँ अटैक करवा के ये कंपाउंड बना लीजिए। दिखा क्या, दिखा क्या है कन्वर्जन? दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ ये सारा फ्लो चार्ट आपको मजा आया होगा और सीखने को बहुत कुछ मिला होगा, और सीखने को बहुत कुछ मिला होगा। बहुत प्यारा फ्लो चार्ट है, चीजों को फिर से रिवाइज करना, बहुत आराम से सीखना, मजा आएगा। और ऐसे ही कोई पर्टिकुलर चीज में आप स्टक कर रहे हैं तो मुझे जरूर बताएं, और ताकि हम उसे कंटिन्यू कर सकें, ताकि फिर हम उसे कंटिन्यू कर सकें। चीजों को देखते रहिए, फ्लो चार्ट को सीखें और प्रैक्टिस करते रहें। प्रैक्टिस जरूर करते रहना है ना, प्रैक्टिस जरूर करते रहना, प्रैक्टिस से घबराना नहीं। बहुत प्यारा फ्लो चार्ट है। ऐसे ही पार्ट फाइव में कुछ और बेहतरीन रिएक्शंस के साथ मैं आगे मिलूंगा आपको। Till then stay safe, bye bye, take care guys.